हेलो बच्चों, नमस्कार। आज की अपनी जो क्लास है BSc part third mathematics C language practical, जिसके अंतर्गत ग्रुप बी ग्रुप बी में अपन पढ़ेंगे Gauss-Jordan method. ये भी है ना solution of linear algebraic equations का एक मेथड है। इससे पहले जैसे अपन ने गॉस एलिमिनेशंस मेथड्स पढ़ा है ना, एक मैट्रिक्स मेथड्स होता है, तो अपन लीनियर एल्जेब्रिक इक्वेशंस का सॉल्यूशन कैसे करें, तो सॉल्यूशन करने के लिए अपने अपने पास है ना डिफरेंट डिफरेंट मेथड है। तो आज का जो अपना मेथड है Gauss-Jordan method रहेगा अपना आज का। आज का जो अपना मेथड है ये Gauss-Jordan method रहेगा, मेन ट्यूटोरियल जो अपना। इसका सॉल्यूशन कैसे करें, तो इसमें भी अपन को है ना इक्वेशंस दे देंगे, इक्वेशंस के बेस पे अपन मैट्रिक्स क्रिएट करेंगे। तो इसका अपन देखें कि किस तरह का क्वेश्चन है आते हैं। तो इसका जो क्वेश्चंस का टाइटल होगा write a C program for the following system of linear equations by using Gauss Jordan method. तो अपन को है ना ऐसे इक्वेशंस तीन भी दे सकते हैं, चार भी दे सकते हैं, दो भी दे सकते हैं। तो ये इक्वेशंस हो गई। तो ये आपका है ना तीन वेरिएबल वाले इक्वेशंस है, जैसे ये एक्स और वाई, जितने इक्वेशंस होंगे उतने ही वेरिएबल होंगे। तो ये एक्स वाई जेड, एक्स का कोफिशिएंट टू है, वाई का कोफिशिएंट एट है, जेड का कोफिशिएंट प्लस टू है, है ना, इसका ये रिजल्ट फोर्टीन है, इक्वल फोर्टीन है। तो अपन क्या करेंगे, ये पहला कॉलम है ना, ये दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, चौथा कॉलम, तीन रो तीन बाई फोर की मैट्रिक्स बनाएंगे अपन। मतलब अपन तीन प्लस वन वन अपन इसके लिए रखेंगे तो थ्री बाई फोर की मैट्रिक्स बनेगी अगर तीन इक्वेशंस है। अगर अपन को मान लो फोर इक्वेशंस गिवन हो तो फोर इक्वेशंस के लिए अपन फोर बाई फाइव की मैट्रिक्स बनाएंगे। तो फोर बाई फोर में तो ये कोफिशिएंट की वैल्यू आ जाएगी और है ना फाइव कॉलम पे ये इक्वल वाली वैल्यू आ जाएगी, इक्वेशंस में जो भी इक्वल में वैल्यू दे रखी है। तो अपन को ये मैट्रिक्स में डेटा फिलअप करके मैट्रिक्स क्रिएट करेंगे, देन उसके बाद में ऑपरेशन चलेगा अपना। तो एक्सपेरिमेंट ये बी सिक्स है, ग्रुप बी है। तो इसको अपन देखें, सॉल्यूशन ऑफ मेथड्स देखें इसका, है ना, Gauss-Jordan method क्या कहता है अपन से। तो इसमें क्या करता है कि सबसे पहले तो इक्वेशंस के बेस पे एक मैट्रिक्स है ना डिफाइन करो। तो मैट्रिक्स अपन जो डिफाइन करेंगे ना, तो वो आपकी जो कहलाएगी वो ये कहलाएगी ऑगमेंटेड मैट्रिक्स। ये अपन जो भी इक्वेशंस के कोफिशिएंट लेके मैट्रिक्स बनाएंगे तो वो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बोलेंगे उसको। फिर ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनने के बाद में स्वेप कर सकते हैं अपन, रो को स्वेप कर सकते हैं अगर ज़रूरत हो तो। Obtain a non zero number in first row first column पे, ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम पे आपका जीरो नहीं होना चाहिए, नॉन जीरो वैल्यू होनी चाहिए। अगर यू अगर वैल्यू जी नॉन जीरो नहीं है, है ना, तो मान लो वैल्यू जीरो गिवन है, तो इसका मतलब है कि फिर अपन को है ना रो ऑपरेशंस करते हुए उसको है ना आप use a row operations to get a one.
है ना, as the entry in the first row and first column. फिर इसके इसमें फिर अपन row operations to make all other entry as zero in column one. फिर अपन को क्या, जैसे फर्स्ट रो की जो वैल्यू है, फर्स्ट कॉलम फर्स्ट रो की जो वैल्यू है उसको अपन को वन बनाएंगे और बाकी सब वैल्यू को अपन है ना वो कर देंगे जीरो वैल्यू, ठीक है ना। तो जीरो वैल्यू बनाने के लिए रो ऑपरेशंस करेंगे टोटल ही। तो आप इस तरह से कोई वो लगाओ प्रॉपर्टी, या आपका फर्स्ट रो की वैल्यू तो है ना वन हो जाए, बाकी जब अदर वैल्यू है ना वो जीरो हो जाए, ये जीरो जीरो आ जाए, मतलब इस तरह से। तो अपन को रो में प्रॉपर्टी लगा के कैलकुलेशन करनी होगी। फिर अपन है ना स्वेप कर, करेंगे सेकंड रो को अगर ज़रूरत हुई तो, to obtain a non zero number in second row second column. फिर अपन वही करेंगे use row operations to make this entry one. इस, इसको वन बनाने के लिए फिर अपन है ना वही रो, रो में ऑपरेशंस करेंगे प्रॉपर्टी लगा के, बाकी सब अदर वैल्यू को अपन फिर जीरो रखेंगे, है ना। ऐसे फिर थर्ड को थर्ड रो और थर्ड कॉलम की वैल्यू को लेके फिर बाकी सब वैल्यू को वन बनाएंगे, बाकी सब वैल्यू को जीरो बनाने की कोशिश करेंगे। फिर फाइनल जो मैट्रिक्स होगी वो रो इक्वलेंट मैट्रिक्स कहलाएगी, रो इको इक्वलेंट मैट्रिक्स बोलेंगे उसको फॉर्म। तो ये बनने के बाद में सॉल्यूशन आ जाएगा आपका डायरेक्ट। तो इस मेथड को फॉलो करना अपन को, रो में पूरे ऑपरेशंस लगाने हैं, है ना। और मतलब फर्स्ट कॉलम फर्स्ट रो उसको अपन को वन लेना है, बाकी अदर वैल्यू को जीरो बनाना। फिर ऐसे सेकंड रो सेकंड कॉलम उसको नॉन जीरो और फिर देन अदर पूरी वैल्यू जीरो। फिर ऐसे थर्ड रो थर्ड कॉलम उसको नॉन जीरो, बाकी सब अदर वैल्यू को जीरो। तो ये बनाने के लिए प्रॉपर्टी लगानी होगी। तो प्रॉपर्टी कैसे लगा पाएंगे, तो वो रो के लिए प्रॉपर्टीज होती है। तो ये रूल्स को फॉलो करते अपन कोड बनाएंगे। अब कोड देखें कैसे बनाएं। तो अपन को जो इक्वेशंस दे रखी होगी, तो इक्वेशंस के लिए जो मेथड को अपन अप्लाई कर रहे हैं Gauss-Jordan method है। ये तो आपका टाइटल हो गया प्रोग्राम का, है ना, प्रोग्राम का टाइटल या हेडिंग हो गया। ये आपका लाइब्रेरी सेक्शन का ये लिंकिंग पार्ट हो गया, लाइब्रेरी से कनेक्टिविटी हो गई। हैश इंक्लूड को प्री प्रोसेसर नाम देंगे, ये लाइब्रेरी हेडर फाइल हो गई। तो ये अपन इससे पहले भी कई सारे प्रोग्राम्स में एक्सप्लेनेशन दे चुके हैं। कंपलसरी फंक्शंस हो गया यहाँ पे, यहाँ पे कंपलसरी फंक्शंस हो गया, ये वेरिएबल का डिक्लेरेशन हो गया, ये वेरिएबल का डिक्लेरेशन। तो ये एरे है, ये एरे का डिक्लेरेशन है, ये फ्लोट टाइप का मैंने डिक्लेरेशन किया हुआ है। तो ये एरे का डिक्लेरेशन है, ये एरे में टू डी बना रखा अपन ने, डबल डायमेंशनल एरे है, टेन बाई टेन का स्टोरेज लेके चल रहा हूँ। इसमें अभी कोई वैल्यू नहीं है, तो ten row ten row contiguous allocation हो जाएगी मेमोरी। और ये रिजल्ट्स के लिए मैं एक है ना एक्स टेन, एक ये मैट्रिक्स अपन यूज करेंगे और एक टेम्परेरी वेरिएबल लेंगे, टेम्परेरी वेरिएबल से अपनी कैलकुलेशन बनेगी। फिर आई जे के डेटा को जब एक्सेस करेंगे तो दो वेरिएबल तो अपन को लेने होते हैं मैट्रिक्स को एक्सेस करने के लिए, और एक के एक अपन एक्स्ट्रा वेरिएबल लेके चलेंगे। और एन है number of equations, N denote करेगा नंबर ऑफ इक्वेशंस, है ना। एन के बेस पे ही मैट्रिक्स का अपन कंस्ट्रक्शंस करेंगे। नंबर ऑफ इक्वेशंस कितनी आपको गिवन है उसके आधार पे फिर अपन है ना इक्वेशंस को रीड करेंगे। तो सबसे पहले कितनी इक्वेशंस गिवन है, इक्वेशंस में आपके टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, फाइव हो सकती है। तो जितनी इक्वेशंस होगी उतनी अपन ने ले लिए। फिर ये मैसेज अपन ने प्रिंट कर दिया कि नंबर ऑफ इक्वेशंस कितनी है, तो एक स्क्रीन पे मैसेज आएगा। फिर ये है ना इक्वेशंस को लेके, कोफिशिएंट को लेके एक्स वाई जेड जो भी अपन को दे रखे हैं ना जितने भी वेरिएबल्स, अगर चार इक्वेशंस होगी तो चार वेरिएबल्स होंगे, तो चार वेरिएबल्स के एक्स वाई जेड है ना जो भी अपन को दे रखा है उनके कोफिशिएंट से एक अपन ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाएंगे, है ना। तो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स जो इक्वेशंस गिवन है उनसे बनती है। तो ये मैट्रिक्स बनाने के लिए अपन है ना value one by row by row pass करते हुए चलेंगे अपन ये। फॉर एग्जांपल जैसे अपने पास इक्वेशन है इस तरह की, है ना, इक्वेशन ये है, तो ये वैल्यू हो जाएगी इसकी फर्स्ट रो की वैल्यू, तो आपकी वन हो जाएगी, वन हो जाएगी, है ना। मान लो ये जेड है, ये जेड है, तो ये टू हो जाएगी और ये टेन इसके फोर्थ, इस फोर्थ कॉलम में आ जाएगा ये। तो ये पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम और ये फोर्थ नंबर का कॉलम, तो ये फर्स्ट रो हो जाएगी, फर्स्ट रो। फिर ऐसे सेकंड इक्वेशन से सेकंड रो बनेगी, थर्ड इक्वेशन से थर्ड बनेगी। तो ये तो है ना रो, ये पहला वाला लूप तो रो को रेफर करेगा, ये रो का इंडेक्स है, टू डी के लिए ज़रूरी है, है ना, और ये कॉलम का इंडेक्स है, रो में कॉलम है ना, ये कॉलम्स को ऑपरेट करेगा। और ए आई जे से ये वैल्यू रीड करेगा, एंड एड्रेस है मेमोरी लोकेशन पे डेटा को रीड करेगा। फ्लोट अपन फ्लोट डेटा इसमें स्टोर करके चलेंगे। फिर ये अपना है ना पढ़ लेंगे, पढ़ने के बाद में अपन प्रिंट करवा देंगे पूरी मैट्रिक्स को कि आपकी आगमेंटेड मैट्रिक्स क्या बनी। तो इसको अपन फिर अपन है ना प्रिंट करवाएंगे। तो ये, ये अपन ने ना प्रिंट कराने का फोर ऑप्शंस लिख दिया। ये एग्जैक्ट आपकी जो मैट्रिक्स बन, बन रही है ना इक्वेशंस को लेके, तो ये एग्जैक्ट मैट्रिक्स बन जाएगी। ये इस तरह जितनी इक्वेशंस होगी तो ये मैट्रिक्स आ जाएगी आपकी। तो यहाँ पे ये, ये पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, चौथा कॉलम, ऐसे row, row one, row two, row, एक पूरा फॉर्मेट आ जाएगा। क्या वैल्यू गिवन है एग्जैक्ट अपन ने क्या वैल्यू ली है, तो एक मैट्रिक्स को ये डिस्प्ले कर देगा। तो ये six six point zero F, तो ये इंटीजर में ये राउंड फिगर करके है ना, एफ फ्लोट डेटा के लिए हो गया A I J, A I J matrix की वैल्यू बनती जाएगी लूप के थ्रू। जब ये पूरा एक कॉलम्स एक रो में पूरे कॉलम्स ख़त्म हो जाएंगे तो फिर ये लाइन चेंज करेगा, लाइन चेंज करके फिर अपना यहाँ से इंक्रीमेंट आई का इंक्रीमेंट लेगा, फिर सेकंड रो के लिए फिर ये प्रोसेस चलाएगा, जैसे रो बाय रो प्रिंट कर देगा एग्जैक्ट मैट्रिक्स को। फिर अपन Gauss-Jordan मेथड्स को अप्लाई करना अपन को, तो Gauss-Jordan मेथड्स में पहली रो पहला कॉलम है ना, उसको अपन को वन बनाना है तो, और बाकी सब वैल्यू को जीरो बनाना है। तो वन बनाने के लिए अपन ने है ना ये ये प्रोसेस चलाया, तो ये तो रो का रो की एक्सेसिंग करेगा है ना, ये तो रो की एक्सेसिंग करेगा, ये तो रो रो को रेफर करेगा, रो का इंडेक्स हो जाएगा है ना, इंडेक्स, और ये कॉलम की पोजीशन को रेफर करेगा, ये कॉलम की पोजीशन को रेफर करेगा, कॉलम इंडेक्स हो गया है ना। अभी वैल्यू नहीं आएगी। फिर ये देखेगा आई और जे इक्वल नहीं है, मतलब जैसे होता है ना कि आई का मान भी वन है, जे का मान भी वन है, तो वो डायगोनल्स की वैल्यू होती है। तो मान लो ये इक्वल नहीं है कि, तो इसका ये मतलब है कि नॉन जीरो वैल्यू रहेगी है। तो उस केस में इसने क्या किया, तो टेम्प में एक एक, एक रेशियो क्रिएट किया ए जे आई और डिवाइडेड करेगा ए आई आई, और ये डिवाइड करके है ना एक टेम्प में नया वैल्यू क्रिएट हो जाएगी अगर ये इक्वल नहीं है तो। इक्वल नहीं है तो है ना टेम्प में एक ये रिजल्ट्स बनेगा, रेशियो बनेगा, और फिर कैसे ये एन प्लस वन पूरे कॉलम्स को चलाएगा, मतलब फिर पहली रो का पूरा कॉलम्स, तो फिर ये ना ए जे के ये पूरा अपने आप है ना कैलकुलेशन बना देगा ये वाला। तो जीरो नॉन जीरो इस तरह की कैलकुलेशन बनेगी है। तो ये कैलकुलेशन अपने आप पूरे वो कर देगा। फिर ऐसे ही पहली रो हो गया, फिर सेकंड रो के लिए है ना यहाँ से सिलेक्शन होगा, फिर थर्ड रो, थर्ड रो में फिर कॉलम्स के हिसाब से ये चलता रहेगा है ना, और ये पूरी कैलकुलेट हो जाएगी। फिर कैलकुलेट होने के बाद में अपन है ना रिजल्ट्स मैट्रिक्स प्राप्त करेंगे। तो रिजल्ट्स मैट्रिक्स जो भी आएगी है ना, तो ये जो फोर्थ नंबर का जो कॉलम होगा है ना, जो भी लास्ट कॉलम होगा ये फिक्स हो गया ना, तो ये लास्ट कॉलम ये फिक्स हो जाएगा ये। और ए आई ये जीरो रो, फिर सेकंड रो, फिर थर्ड रो, फिर फिर फोर्थ रो, तो जितनी रो होगी उसके उतने ही आंसर बन जाएंगे। और ये ए आई आई से डिवाइड करके और एक्स आई में एक रिजल्ट्स कैलकुलेट कर लेगा।
रिजल्ट कैलकुलेट करके और फिर ये अपन ने ना प्रिंट करा दिया पूरा रिजल्ट। तो प्रिंट कराऊंगा तो लूप चलाऊंगा। तो ये रिजल्ट कैसे बनता है, मान लो कि ये आपका जो रिजल्ट बनेगा कि ये आपका जैसे मान लो वन है, ये जीरो है, ये जीरो है, इधर मान लो थ्री आ गया, है ना, इधर मान लो आपका जीरो आ गया, इधर आपका टू आ गया, इधर आपका ये फोर आ गया, एक एज्यूम कर लो, इधर आपका जीरो आ गया, इधर आपका जीरो आ गया, इधर आपका माइनस थ्री आ गया, इधर एटीन आ गया। तो ये क्या करेगा, ये है ना एन प्लस वन है, ये एन प्लस वन है, और ये क्या है, ये आपका आई इक्वल वन है, आई इक्वल टू है, आई इक्वल थ्री है। तो ये क्या करेगा, थ्री को फिर अपन है ना डिवाइड करेंगे इससे, तो इसका रिजल्ट बनेगा ना थ्री बाई वन, इसका रिजल्ट बनेगा फोर बाई टू, इसका रिजल्ट बनेगा माइनस एटीन बाई थ्री, और ये रिजल्ट है ना एक्स आई, एक्स आई में स्टोर हो जाएगा इस तरह से। तो अपन ने फिर ये सबको ये प्रिंट करवा दिया, ये प्रिंटिंग है ना पूरा रिजल्ट की फॉर्म आ जाएगी ये वाली, ये रिजल्ट के लिए आ गया ये वाला, है ना। ये रिजल्ट्स ऑब्टेन कर रहे हैं अपन, ये रिजल्ट्स अपनी एक मैट्रिक्स बनेगी, तो वो पहला column, second column, third third first row, second row, third row, उसको उसके अकॉर्डिंग है ना जीरो नॉन जीरो वैल्यू को लेते हुए फिर ये अपने आप है ना पूरी कैलकुलेशन करेगा, रिजल्ट्स बना देगा। फिर अपना जो इसका रिजल्ट्स कैसे आएगा, तो रिजल्ट्स आ, आएगा ना, तो ये देखो इसका रिजल्ट्स ऐसे आएगा। जब इस प्रोग्राम को अपन पूरा टाइप करेंगे, सेव करेंगे, तो ये मैं ये पूरी मैट्रिक्स दे रहा हूँ। तो ये तो आपके पहली इक्वेशंस की मैट्रिक्स वो हो गई, ये तो पहली इक्वेशंस की हो गई, है ना, ये दूसरी इक्वेशंस की वैल्यू हो गई, ये तीसरी इक्वेशंस की हो गई। तो ये है ना एक्स की वैल्यू, एक्स है, वाई है, जेड है, है ना, इक्वल है, फिर ये इक्वल के बाद में जो भी है, तो ऐसे चार डेटा लेके चलेगा एक रो में। फिर दूसरी रो में फोर, फोर वैल्यू, तीसरी रो में फोर वैल्यू, पूरी वैल्यू लेके ये एग्जैक्ट मैट्रिक्स बनेगी अपनी टू एट, है ना, ये एग्जैक्ट मैट्रिक्स बनेगी टू एट टू फोर्टीन, फिर one six minus one thirteen, इस तरह से है ना। फिर अपन इसकी वो बनेगी ना final matrix zero non zero वाली, जो डायगोनल्स को मतलब डायगोनल्स पे वैल्यू रहेगी, बाकी सब पे नॉन जीरो, जीरो वैल्यू रहेगी। तो फिर ये अपना सॉल्यूशन बनेगा। तो ये इस तरह से अगर अपनी ये रीडिंग दें तो ये अपना सॉल्यूशन आना चाहिए। तो इस तरह से इसका रिजल्ट्स कैलकुलेट होगा। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच में इसको, है ना, शेयर करें। Thank you.